हेलो दोस्तों, welcome to our channel. तो जैसा कि आप लोगों को पता है कि बहुत सारा सिलेबस हम लोग निपटा चुके हैं, लगभग लगभग 92 से 95 परसेंट तक सिलेबस जा चुका है, सिर्फ 5 परसेंट सिलेबस बचा है, जिसके अंदर रीजनिंग में तो आप लोगों को पता है कथन पूर्व धारणा, उसका लेक्चर मैं आप लोगों को एप्लीकेशन पे प्रोवाइड करवा चुका हूं। तो प्लीज़ आप लोग एप्लीकेशन पे जाइए और गाइडेंस वाले सेशन में जाके देखिए, वो लेक्चर फ्री है, उसके साथ उसकी पीडीएफ भी अटैच कर दी गई है और उसका जो चीज़ें हैं वो मैं आप लोगों को आज टेलीग्राम में भी प्रोवाइड करवा दूंगा। आज आप लोगों के लिए और कथन निष्कर्ष या डेटा सफिशिएंसी से रिलेटेड चीज़ें भी दी गई हैं। तो गाइज़ ज़्यादा चीज़ें बची नहीं हैं और उसी को हम निपटाने की कोशिश कर रहे हैं और बहुत ही आसानी से हम लोग पाँच, चार से पाँच दिन के अंदर सारा सिलेबस निपटा चुके होंगे और जिन चीज़ों के लेक्चर्स की ज़रूरत है। और फिर उसके बाद मैं बात करूंगा, एक लेक्चर मैं देना चाहता हूं जो यूनिक टाइप के क्वेश्चंस आए थे ग्रुप डी के अंदर, कुछ यूनिक टाइप के क्वेश्चंस भी देखने को मिले हैं, जैसे कि मैट्रिक्स से क्वेश्चन देखने को मिला है, इन्वर्स से क्वेश्चन देखने को मिला है, तो उन पर भी हम बात करेंगे। फिलहाल आप यहाँ देखिए आज के टारगेट्स क्या हैं हमारे। तो आप लोगों को पता होना चाहिए कि इस टाइम पे हम रिवीजन मोड में हैं और रिवीजन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आगे की चीज़ें तो पढ़ते ही रहेंगे, लेकिन पीछे की चीज़ें भी कंप्लीट होना बहुत बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो गाइज़ आज तो थोड़ा सा कम कर दिया है, लेकिन कल से देखना आप कितना सारा रिवीजन मैं आप लोगों को दूंगा। स्टैटिक जीके में यहाँ पे मैंने चीज़ दी है आपको, तीन टेस्ट देने हैं स्टैटिक जीके के लेटेस्ट वाले नए, जो नए टेस्ट हैं। आप लोग जो टेस्ट दे रहे होंगे आप लोगों को पता चल ही रहा होगा कि मैक्सिमम टॉपिक्स हम लोग वहां से कवर कर दे रहे हैं। तो अगर आप एक बार देखोगे तो मैक्सिमम चीज़ें आपकी कवर होती जाएंगी। तीसरी चीज़ है यहाँ पे, तो तीन टेस्ट तो देने हैं आपको नए, और इस हफ्ते आपने जो पांच टेस्ट दिए हैं उन पांचों टेस्ट को दोबारा से री अटेम्प्ट करना है और दो मिनट के अंदर, तीन मिनट के अंदर री अटेम्प्ट करके सबमिट कर सकते हो, पाँच मिनट के अंदर भी सबमिट कर सकते हो अगर आप उस चीज़ को री अटेम्प्ट कर लेते हो। और जब आप बार बार चीज़ों को री अटेम्प्ट करोगे तो आपको मैक्सिमम चीज़ें रट चुकी होंगी कि यहाँ से क्या क्वेश्चन हैं, तो पूरी उम्मीद है कि वहाँ से क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। तो ये रहा ऑल प्रीवियस ईयर टेस्ट के री अटेम्प्ट करने हैं, उन टॉपिक्स को रिवाइज करना है जो टेस्ट में दिए गए। अब जैसे पहला टेस्ट अगर आप ओपन करोगे तो उसके अंदर देखोगे कि खेल और खिलाड़ी संबंधित है, कि कौन सा किस स्टेट से संबंधित है, कौन सा खिलाड़ी किस खेल से संबंधित है, उसके अंदर डेट्स दी गई हैं। तो आप इंपॉर्टेंट डेट वाला जो पेज है पूरा का पूरा उस पेज को पढ़िए। मैंने इंपॉर्टेंट झीलें दी हैं तो झीलों के जो नोट्स दिए हैं, अगर आपने नहीं पढ़ रखा है तो वह बात अलग है, आपने अगर हम पहले से पढ़ रहे हो तो आपके पास नोट्स बने हुए होंगे, और अगर आप अभी ज्वाइन हुए हो तब भी आप लोगों को नोट्स प्रिंट करवा दिए गए हैं। तो दोनों लोगों का ही है, ओल्ड वाले स्टूडेंट के पास खुद के रिटर्न के नोट्स हैं और जो न्यू स्टूडेंट है उनके मेरे हाथ के लिखे हुए नोट्स हैं। तो इंपॉर्टेंट झीलों को आप दोबारा पढ़िए, क्योंकि लेक्चर आप देख चुके हैं, अब उन झीलों को कंप्लीट करिए। तो जो भी टेस्ट में आ रहे हैं टॉपिक्स, उन टॉपिक्स को आप क्या करना है उस तरह से कंप्लीट कर लेना है। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं तो स्टैटिक जीके में संविधान के मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट को कवर करना है। आज मैं इसकी आप लोगों को पीडीएफ प्रोवाइड कराऊंगा, लेकिन इस चीज़ का आप ध्यान रखिएगा कि वो जो पीडीएफ है वो कंप्लीट नहीं करनी है, मतलब पूरी की पूरी नहीं पढ़नी है, क्योंकि उसके अंदर सिलेबस बहुत ज़्यादा है। आप लोगों को इंपॉर्टेंट चीज़ें पढ़नी है, जैसे कि इंपॉर्टेंट में चीज़ें क्या क्या आती हैं, सबसे पहले मौलिक अधिकार हैं, मौलिक कर्तव्य हैं, ठीक है, ये वाली जो चीज़ें हैं, या मान लीजिए नागरिकता है, या दल बदल कानून भी है, या अनुसूचियां हैं हमारी, तो ये इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें पढ़नी है। किस देश के संविधान से हमने क्या लिया है, मतलब संविधान के जो स्रोत हैं, यहाँ से आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, तो उन चीज़ों को आप लोगों को रिवाइज करना है। तो पुराने स्टूडेंट्स के पास हैं और जो एप्लीकेशन वाले स्टूडेंट हैं उनको मैं आज पीडीएफ दूंगा ही, तो उनको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। लेकिन उस पीडीएफ को प्रिंट व्रिंट निकलवाने के चक्कर में ज़्यादा ना पड़ना, क्योंकि उसमें बहुत ज़्यादा चीज़ें हैं, आपको सिर्फ कम चीज़ें करनी है। एक बार रीडिंग मार सकते हो बस, आप देख सकते हो क्या क्या चीज़ें आई हुई हैं, नहीं तो उसे प्रिंट कराने में तो बहुत ज़्यादा खर्चा भी आएगा और इतना ज़्यादा करने की ज़रूरत भी नहीं है। नेक्स्ट है स्टैटिक जीके में संविधान के मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट को कंप्लीट करना है। अब आईपीएल स्पोर्ट्स, जितनी भी स्पोर्ट्स से चीज़ें हैं, चाहे वो आईपीएल हो, चाहे वो टेनिस ग्रैंड स्लैम हो, चाहे कोई भी चीज़ हो, चाहे वर्ल्ड कप हो, आपको वो सारी की सारी चीज़ें करंट अफेयर्स स्पीडी की बुक से कंप्लीट करना है। अब पुराने स्टूडेंट्स के पास पहले से मार्किंग है और जो नए स्टूडेंट हैं उनको मैंने मार्किंग करके पीडीएफ दी हुई है और प्रिंट निकलवा लिया है आप लोगों ने, तो उस प्रिंट से उन चीज़ों को जरूर से जरूर कवर करते चलिए, क्योंकि जब 17 अगस्त को एग्जाम होगा तब आप देखना कि वही चीज़ें जो आपको इन 8 दिनों के अंदर मैं कराऊंगा उनमें से ही ज़्यादातर चीज़ें करेंगे और वहाँ पर मिलेंगी जो मैं 8 दिन के अंदर रिवीजन कराऊंगा आपको। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे अगर आप लोग कहते हो तो मैं एक रिवीजन का पूरे तरीके से नया ले आता हूँ 8 से 10 दिन के लिए, और उसमें रिवीजन करेंगे। जो बची हुई चीज़ें वो तो हो ही चुकी हैं, कुछ नहीं बचा है, लगभग 2-4 चैप्टर बचे हैं, उन्हें हम करवा ही रहे हैं। तो आप लोग कहोगे तो वो तो रिवीजन के साथ भी करा देंगे, तो एक नए तरीके से हम 8 दिन रिवीजन करवा देते हैं अगर आप कहते हो तो। चलिए संविधान के मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट्स को कंप्लीट करना है, आईपीएल स्पोर्ट्स और ऑल इंपॉर्टेंट अवार्ड, ये जो बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। आप देखेंगे तो स्पोर्ट्स से 2 से 3 क्वेश्चन मिलेंगे आपको। ऑल इंपॉर्टेंट अवार्ड से जो इंपॉर्टेंट अवार्ड है जैसे नोबेल प्राइज़ है, ठीक है, पद्म पुरस्कार है, खेल राष्ट्रीय खेल पुरस्कार है, वहाँ से क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे ही मिलेंगे आपको। इसलिए जो पुरस्कार हैं वो सारे के सारे आपको आने ही चाहिए। और ये जो पुरस्कार हैं, नोबेल हो गए या मान लीजिए जितने भी पुरस्कार हैं, ज्ञानपीठ पुरस्कार है, सरस्वती प्रयास पुरस्कार है, व्यास सम्मान है, जो मैंने आप लोगों को दिए हैं, तो जो पुराने स्टूडेंट्स हैं उनके पास है ही, और जो नए स्टूडेंट हैं उनको मैंने मार्किंग के साथ पीडीएफ दे रखी है, तो अपनी पीडीएफ में मार्क करना है बस और उस टॉपिक को कंप्लीट करना है, उससे ज़्यादा कुछ नहीं करना आप लोगों को, ठीक है। तो इतनी चीज़ें आपके हो गई। तो REVISION Mode में इस तरह से ही हम चीज़ें करवा देंगे, बड़े आसानी से आपका रिवीजन करवा देंगे। मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट को कंप्लीट करना है। आईपीएल हो गया, लेटेस्ट अपॉइंटमेंट वाला पेज, अब सारे अपॉइंटमेंट आपको नहीं करने हैं, एक पेज पे लिख के सारे के सारे अपॉइंटमेंट मैंने दे रखे हैं, उस पेज के एक एक चीज़ को रट डालना है कि कौन सी चीज़ कहाँ पे अपॉइंट हुआ है, कौन कहाँ पे अपॉइंट हुआ है। वो पेज मैं आप लोगों को दे चुका हूँ, जो ओल्ड स्टूडेंट है उनके पास भी है, स्पीडी की बुक में है वो पेज, और आप लोगों को तो टेंशन लेने की जरूरत ही नहीं है। जो एप्लीकेशन के अंदर है उन लोगों को मैंने विद मार्किंग सारी चीज़ दी हुई है। आप जब पेपर में देखेंगे तो ये जो आज की रिवीजन का सेशन है इसके अंदर से ही आपकी बहुत सारी चीज़ें देखने को मिल जाएंगी। एक दो क्वेश्चन अवार्ड से ही मिल जाएंगे, दूसरा स्पोर्ट्स से मिल जाएगा एक आध क्वेश्चन, और लेटेस्ट अपॉइंटमेंट से तो क्वेश्चन देखने को मिलना ही है, और जो टेस्ट लगा रहे हो वहाँ से भी एक आध क्वेश्चन। तो आप ये मान के चलिए अब जो रिवीजन के सेशन चल रहे हैं वो एक एक सेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है।
तीसरा, यहाँ पे देखिए तीन न्यू टेस्ट साइंस में आप लोगों को लगाने हैं और प्रीवियस ईयर टेस्ट के लिए तो मैं बार बार बोल रहा हूँ कि उन टेस्टों को बार बार लगाइए, जितना ज़्यादा पॉसिबल हो रहा है उन टेस्टों को लगाइए, बहुत ज़्यादा बेनिफिट आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। स्पीडी के टोटल 12 पेजेस फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो के आप लोगों को कंप्लीट करने हैं। वो 12 के 12 पेज बार बार पढ़िए, क्योंकि वन लाइनर जो क्वेश्चंस हैं वो स्पीडी की जो मैंने आप लोगों को पीडीएफ दी है इंपॉर्टेंट चीज़ों की, उसी में से जो 25 में से कम से कम 10 या 15 क्वेश्चंस जो वन लाइनर आएंगे वो वहीं से फंसने की उम्मीदें होंगी, इसलिए आप उन चीज़ों को करिए। बाकी 10 क्वेश्चंस न्यूमेरिकल और कॉन्सेप्चुअल बेस होंगे, वो आपकी एनसीईआरटी कंप्लीट कराएगी। बाकी चीज़ें तो एनसीईआरटी कंप्लीट कराएगी ही, लेकिन आप लोगों को जो स्पीडी के अंदर एक कॉन्सेप्चुअल के साथ, मतलब एक जो क्रिस्प कंटेंट होता है ना, जिसे कहते हैं बहुत ही सॉलिड कंटेंट आपको दिया गया है। तो जिन लोगों ने एप्लीकेशन में कोर्स के अंदर है उन लोगों के पास सारा कंटेंट है, उन्हें टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। नेक्स्ट है यहाँ पे केमिकल रिएक्शंस क्लास टेंथ का जो चैप्टर है रासायनिक अभिक्रियाएं, इसके अंदर इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आप लोगों को बता दूं। एक तो रासायनिक अभिक्रिया को संतुलित करना सीख लेना कि बैलेंस कैसे की जाती है इक्वेशन, और उसके बाद देखो एएलपी में तो हम पूरी तैयारी के साथ कूदेंगे, मैंने पता ही है आप लोगों को, वो तो छोड़ दीजिए आप। फिलहाल आप लोगों को चीज़ें कंप्लीट करनी है तो वो खुद से ही करनी पड़ेंगी, क्योंकि एएलपी के लिए हमारे पास बहुत ज़्यादा टाइम रहेगा। अभी के लिए जितना टाइम है, जितनी चीज़ें मुझसे हो पा रही हैं मैं आप लोगों को दे रहा हूँ, लेकिन आप लोगों से रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि अगर कोई चीज़ है, अगर वो हमसे नहीं है तो आप डायरेक्ट सर्च करिए कि class tenth NCERT chapter number one, आपके सामने लेक्चर आ जाएगा। रासायनिक अभिक्रिया का पूरा चैप्टर देखिए, पैंतालीस मिनट का लेक्चर है, पूरा का पूरा चैप्टर कंप्लीट हो गया, फिर आप अपनी एनसीईआरटी को उठाइए, ये बेस्ट वे है, ठीक है। तो क्लास नाइन्थ की एनसीईआरटी, वो क्लास टेंथ की जो एनसीईआरटी है उसका आपको करना है। इसके अंदर जो मोस्ट इंपॉर्टेंट रिएक्शंस हैं वो मैं आप लोगों को बता दूं। सबसे पहली जो इंपॉर्टेंट बात हो गई वो आप लोगों को पता होनी चाहिए कि बैलेंस करनी आनी चाहिए इक्वेशन। फिर उसके बाद ऊष्माक्षेपी, ऊष्माशोषी अभिक्रिया है, विघटन अभिक्रिया है, द्विविस्थापन अभिक्रिया है। ये चीज़ें आप लोगों से बहुत ज़्यादा पूछी जाती हैं। और प्रकाश संश्लेषण बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो मैंने इसमें लिखा भी नहीं है, वो मैं आज ऐड कर रहा हूँ आप लोगों के लिए। प्रकाश संश्लेषण का मैं एक लेक्चर सजेस्ट करूंगा आज आप लोगों को, और उस लेक्चर से आप लोगों को प्रकाश संश्लेषण कंप्लीट करना है, क्योंकि प्रकाश संश्लेषण को समझना दिमागी रूप से बहुत ज़्यादा जरूरी है, क्योंकि एक से दो क्वेश्चन वहाँ से पूछ लिए जाते हैं। क्योंकि आप लोगों को पता है क्लोरोफिल से रिलेटेड क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, कौन सी रिएक्शन होती है उसकी, तो रिएक्शन भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब आगे आ गए हमारा आ, बायो के ऑल ह्यूमन सिस्टम का आप लोगों को रिवीजन करना है। जो बायो के मैंने ऑल ह्यूमन सिस्टम दिए थे, अब उस चीज़ को रिवाइज कर लीजिए। आज के टारगेट से मैं गारंटेड कहता हूं जब आप पेपर देने जाएंगे तो कम से कम छः से सात नंबर का फंस जाएगा, जितना मैं बता रहा हूं आप लोगों को, जितनी चीज़ें बता रहा हूं, बल्कि ज़्यादा ही फंसेगा। इसलिए अब REVISION Mode में रहिए और इसी तरीके से रिवीजन कीजिए। नेक्स्ट है, हम आ गए हैं मैथ्स में। तो मैथ्स में तीन न्यू टेस्ट देने हैं प्रीवियस ईयर वाले। इसके मैं ये नहीं कहूँगा कि आप बार बार प्रैक्टिस करिए, इसकी कोई दिक्कत नहीं है बार बार प्रैक्टिस करने की। इसके कॉन्सेप्ट पे ध्यान दीजिए और जो मैं टेस्ट डाल रहा हूँ प्रीवियस ईयर के, उनके क्वेश्चंस को करने की कोशिश करिए, क्योंकि वो क्वेश्चंस करने आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेंगे।
Number system H C F L C M की तरह मेंसुरेशन के ओल्ड फॉर्मूलाज आप लोगों को करने हैं, ये रिवीजन पार्ट में आप लोगों का चल रहा है। पॉलीगन्स की बात करूं तो मैं बहुभुज की बात करने वाला हूं, तो इसके अंदर आप लोगों को एक से दो क्वेश्चन इसके देखने को मिलते हैं। कई बार पूछ लेता है कि भुजाओं से आप लोगों को कोण निकलवा लेगा, कोण दे के आपसे भुजाएं निकलवा लेगा, विकर्णों की संख्या पूछ लेगा। इस तरह का क्वेश्चन पॉलीगन से आता है और बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन माने जाते हैं। तो पॉलीगन एक बहुत छोटा सा चैप्टर है। मैं देखो लेक्चर प्रोवाइड करवाने के लिए टाइम तो आप लोगों को पता ही है मेरे पास रहता है, लेकिन मैं लेक्चर सजेस्ट कर दूंगा, आप वहाँ से देख लीजिएगा, कंप्लीट कर लीजिएगा। पंद्रह से बीस मिनट के अंदर ये सारा का सारा चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। नेक्स्ट करें दो चरों के रैखिक समीकरण, लीनियर इक्वेशन टू वेरिएबल्स, इतना इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इसके अंदर क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं कि संरेख होने का प्रतिबंध क्या है, तो वही चीज़ें हैं कि ए वन ए टू, वही A one upon B one, A two upon B two या A one upon A two upon B one upon B two equal है तो क्या है, ये आप लोगों को जब आज मिल जाएगा तो आप लोग सब समझ जाएंगे। इसके तीन ही केसेस हैं और वो तीनों केसेस से क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। इसके आगे है द्विघात समीकरण, इसको तो आप लोगों को करना ही है क्योंकि इसके मूलों से रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं कि या तो मूल निकलवा लेगा या आपसे पूछ लेगा द्विघात समीकरण का एक मूल है तो दूसरा मूल बताओ, या आपसे कह देगा मूलों का योगफल इतना है, मूलों का गुणनफल इतना है तो द्विघात समीकरण बनाओ। ये उसका फेवरेट क्वेश्चन है, फेवरेट क्वेश्चन है उसका। ये डायरेक्ट आपसे ये भी पूछ सकता है कि ये इक्वेशन है, इसमें आप बताओ कि मूलों का योगफल कितना होगा, तो डायरेक्ट क्वेश्चन है, कोई बड़ी बात नहीं है उसमें। उसमें सीधा सा ऑप्शन है कि मूलों का गुणनफल है, गुणनफल पूछेगा तो सी अपॉन ए, और अगर वो पूछेगा तो माइनस के बी अपॉन ए। इसी तरीके के क्वेश्चंस आप लोगों से पूछे जाते हैं। और मेरा टाइम लगा, आप लोग मुझे परमिशन दो, जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है तो मैं लिख के समझा सकूँ यहाँ पे। ऐसे आप लोग अगर चाहते हैं कि मैं ऐसे यहाँ समझा दूँ तो मैं बड़ी ही आसानी से सारी चीज़ें लिख दूंगा और फिर आपको समझा दूंगा कि देखो ये कैसे आया है, ये कैसे आया है, तो सारी की सारी चीज़ें कवर हो जाएंगी हमारी। दो चरों के ये हो गया, तो द्विघात समीकरण ये आपका मैथ्स का है। और मैथ्स में आज मैं लिख के दे सकता हूँ, इस टारगेट को उठा के पेपर के बाद देख लेना कि इससे कम से कम छः से सात नंबर की चीज़ें फंसने वाली हैं। नेक्स्ट है रीजनिंग, कथन एवं निष्कर्ष और डेटा सफिशिएंसी। देखो कथन निष्कर्ष वाला जो टॉपिक है, वैसे मैंने कथन और पूर्वधारणा के आपको बेसिक समझा दिए हैं, एक कंप्लीट लेक्चर भी आएगा, लेकिन ये नहीं पता है कि टाइम कम मिल रहा है क्या है, लेकिन आप लोगों को मैंने इतना समझा दिया है कि आप उसके क्वेश्चंस कर पाओगे। और मैंने इतनी सिंपल लैंग्वेज में समझाया है कि आप लोगों को उसका वो करने की ज़रूरत नहीं है कि भैया मैं वो करूँगा, आ, क्या नाम है उसके रूल्स सीखूंगा, ये रूल्स वूल्स सीख के क्वेश्चन कर नहीं पाते हैं। और अगर रूल्स सीखने हैं तो उसके भी लेक्चर मैं आप लोगों को सजेस्ट कर दूंगा, आप देख लेना, रूल्स से कर लेना। लेकिन मैंने जो चीज़ें आप लोगों को समझाई हैं, बस मतलब मैंने कहा ना, मैंने तो आपसे पहले ही कहा था कि अगर आपको मतलब समझ आ गया ना कि पूर्व धारणा का मतलब क्या है, तो 95% क्वेश्चन आप बना लोगे, ठीक है। और बाकी एक दो परसेंट क्वेश्चन, चार परसेंट क्वेश्चन तो इसलिए भी गलत हो जाते हैं कि भैया वो एग्जामिनर क्या सोच रहा है और आपने क्या अजम्पशन रखी है। अजम्पशन का मतलब ही प्रोबेबिलिटी है, वो संभावना है। जो आप सोच रहे हो जरूर नहीं है कि वो उसने वो सोच के रखा होगा, तो एक आध क्वेश्चन गलत हो सकता है, आपके साथ नहीं, वो हर किसी के साथ हो सकता है, लेकिन 95% क्वेश्चन बना लोगे।
नेक्स्ट मैं बात करता हूं तो डेटा सफिशिएंसी और कथन निष्कर्ष, आज ये दो टॉपिक दिए हैं और लगभग लगभग आपकी रीजनिंग निपट ही चुकी है, और कोई टॉपिक बचा होगा तो करवा देंगे। लेकिन अब मैं आप लोगों के लिए रिवीजन मोड लेके आने वाला हूं, जो मैं अनाउंस कर दूंगा आप लोगों के सामने बहुत ही जल्दी, और रिवीजन करते चलिए। और इसके बाद जब पेपर होगा उसका एनालिसिस करना हर किसी के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होगा। अगर आपने एनालिसिस नहीं किया तब बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाएगी। तो ये मान के चलिए कि आज आपका डे वन है रिवीजन मोड का, ठीक है। और बाकी जो बची हुई चीज़ें उन्हें तो कवर कर ही रहे हैं। तो प्लीज़ जो अपने एप्लीकेशन के न्यू स्टूडेंट जुड़े हैं उनसे भी मैं कह रहा हूँ कि देखो, टारगेट कंप्लीट करने का सबसे अच्छा तरीका है, आपके पास सारे नोट्स अवेलेबल हैं। अब आप उन नोट्स के साथ बस इतना करिए कि टारगेट डे वन जैसे देखा तो उसकी इमेज से या उसको देख के कि मैं क्या बता रहा हूँ, क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट है, वैसे तो बता ही चुका हूँ, बस अपनी जो जैसे स्टैटिक जीके में मैं टारगेट बताया तो स्टैटिक जीके की चीज़ें जो नोट्स दिए हैं आपको उस पर मार्क करिए कि आज मुझे ये ये पढ़ना है, ये ये पढ़ना है, बस हो गया। उसके बाद जो चीज़ें बच रही हैं कि साइंस में आए, साइंस में आपने अपनी स्पीडी में मार्क कर लिया, एनसीईआरटी में मार्क कर लिया, वो वाली चीज़ें आपको खुद से पढ़नी है फिर, या आपको लेक्चर देखना है। मैं लेक्चर्स तो आप देख ही चुके हो, वैसे जो मैंने सजेस्ट कर दिया, मैंने बेस्ट चीज़ें सजेस्ट की हैं आप लोगों को, और अब तक I hope कि आप लोग कंप्लीट कर चुके होंगे। तो गाइडेंस सेशन में आप लोगों से मैं बार बार कह रहा हूं कि एप्लीकेशन में जाके जो गाइडेंस और इंट्रोडक्शन वाली सेशन है उसका एक भी लेक्चर मिस मत करना, आपकी सारी की सारी चीज़ें उसी में मिल जाएंगी। चलिए फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, ख्याल रखिएगा। आज का जो टारगेट है आप इस टारगेट को कंप्लीट करिए और विश्वास मानिए, लिख के रख लो आप पेज पे एक, इस टारगेट को, आज से टारगेट को लिख ले, लिख के रख लेना, जब पेपर होगा तब देख लेना कि इन टॉपिक से क्वेश्चन आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं। और ये टॉपिक्स आप दो दो तीन तीन बार पहले भी कर चुके हो और जो नए बच्चे हैं वो अभी भी कर रहे हैं, तब भी मैं कह रहा हूँ सब बराबर ही हो जाओगे। बस अच्छे से आप लोग अपना रिवीजन करते चलना। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, ख्याल रखिएगा। अभी आप लोगों को पता है टाइम नहीं है, इसलिए इस तरह से वीडियो रिकॉर्ड की गई है। Take care.